सभी साथी फटाफट इस सेशन में जुड़ जाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। सबसे पहली बात, अगर आप एसआई का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और पेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या SSSGD का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को आप भैया ज़रूर से ज़रूर देखिए, शत प्रतिशत देखिए। और आज हम आपको मात्र 50 वर्तनी हम आपको करवाने जा रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन और शानदार हैं। ये ऐसी वर्तनी है ना जो ज़्यादातर परीक्षा में पूछी जाती है। हमने इसका अध्ययन किया, बेहतरीन तरीके से आज हम आपको वर्तनी पढ़ाएंगे। देखिए, जो आम बोलचाल की भाषा में आप बोलते हैं ना, बोलते कुछ और हैं और लिखा कुछ और जाता है। तो वर्तनी का मतलब हिज्जे होता है। क्या होता है, ध्यान से समझेंगे। आज हम वर्तनी का टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, तो वर्तनी की बात करेंगे हम। वर्तनी को सबसे पहले हम क्या कहते हैं, वर्तनी को हम हिज्जे भी कहते हैं। क्या कहते हैं, हिज्जे कहते हैं। अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं जीडी का, एसआई का देने जा रहे हैं और पेट का देने जा रहे हैं, चाहे सुपर टेट का देने जा रहे हो, इस वीडियो को ज़रूर देखिए भाई, है ना। बाद में मत कहना कि सर ने बताया नहीं। देखिएगा, बोलते कुछ और हैं और लिखते हम कुछ और हैं, है ना। अब देखिए कि कौन-कौन से ऐसे शब्द हैं जो आपके परीक्षा उपयोगी हैं, बहुत ज़्यादा पेपर में आते हैं। सबसे पहला आता है माल्यार्पण। देखिए, हम बोल रहे हैं माल्यार्पण, लेकिन होता क्या है, मालार्पण होता है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला है मालार्पण, कॉपी पर लिखते जाएंगे, मालार्पण नंबर एक। सबसे पहले मालार्पण होता है, ना कि माल्यार्पण। दूसरा है, कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण है जो उनको हम सबसे पहले लिख रहे हैं, जैसे अंतर्ध्यान। तो दोस्तों यहाँ पर अंतर्ध्यान नहीं होता है, अंतर्धान होता है, अंतर्धान होता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्धान में कौन सी संधि है, तो इसमें विसर्ग संधि। अंतर्धन धान, विसर्ग के स्थान पर रा हो जाएगा तो अंतर्ध्यान हो जाएगा, ठीक है। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो लिखित परीक्षा या टेट के एग्जाम में तो 100% आता ही आता है। कौन सा? कवित्री होता है, लेकिन हम लिखते क्या है, कवयित्री लिखते हैं। शुद्ध क्या लिखते हैं, कवयित्री, ऐसे लिखा जाएगा। तो इनको अपनी कॉपी पर आप नोट करते जाएंगे, जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं इसको नोट करते जाएंगे। इसके बाद देखिए अगला है, दो ऐसे हैं जो बिल्कुल शत प्रतिशत आते ही आते हैं, जैसे श्रृंगार और श्रृंखला। सबसे पहले देखिए श्रृंगार की बात करेंगे तो श्रृंगार ऐसे लिखा जाएगा, श्रृंगार, ठीक। और श्रृंखला में क्या होगा, जैसे यहाँ पर श्रृंगार में क्या है भाई, श्रृंगार में यहाँ पर क्या बना हुआ है, यहाँ पर ये आधा श्रा बना हुआ है ना, लेकिन श्रृंखला में जब बनाएंगे आप तो श्रृंखला में दोनों बनाएंगे ऐसे, श्रृंखला में आप दोनों बनाएंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट हैं जो परीक्षा उपयोगी हैं, ठीक है। इसके बाद एक और आता है आपका उज्ज्वल, उत धन ज्वल, उत धन ज्वल, इसको हम कहेंगे उज्ज्वल, ठीक, ऐसे उज्ज्वल लिखेंगे, ठीक। तो यहाँ पर होगा उज्ज्वल, ठीक, ऐसे उज्ज्वल। इतनी बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पर इसमें कौन सी संधि हो जाएगी, इसमें, इसमें विसर्ग संधि हो जाएगी। इसके बाद एक और आता है हिरण्यकश्यप, हम उसको हिरण्यकश्यप कहते हैं। क्या कहते हैं? हिरण्यकश्यप, लेकिन हिरण्यकश्यप होता है। कैसे लिखा जाएगा उसको? हिरण्यकश्यप ऐसे लिखा जाएगा, हिरण्य कस, देखिए यहाँ पर सा में छोटी की मात्रा लग जाएगी और पु हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका हिरण्यकश्यप। इतनी बात क्लियर हो गई। इसके बाद देखिए और इम्पोर्टेंट है जैसे विरहिणी, तो विरहिणी नहीं होता है, विरहिणी होता है। ऐसे लिखेंगे विरहिणी, ऐसे लिखेंगे विरहिणी। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखिए और जैसे, अब जैसे यहाँ पर एक आता है शब्द, जैसे हमने उज्ज्वल लिखा, अगर उज्ज्वल के बाद अगर आपसे कोई कहे कि प्रज्वल लिखो, तो प्रज्वल में दो जा नहीं बनेंगे, प्रज्वल में एक जा बनता है, वो भी आधा। ऐसे देखिए प्रज्वल, या यहाँ पर प्रज्वलित भी अगर लिखा जाएगा तब भी, भी वैसे ही लिखा जाएगा, आधा जा बनेगा सिर्फ एक। अगला आशीर्वाद, आशीर्वाद, हमेशा जो रा है ना, ये रेफ रा है, ये हमेशा कहाँ लगता है? ऊपर लगता है, और हमेशा आशीर्वाद में वा में लगेगा और शा में बड़ी की मात्रा होगी। कैसी मात्रा होगी? सा में बड़ी की मात्रा होगी। जैसे आपसे कहा जाए कि ग्रहीत लिखिए, तो ग्रहीत तो देखिए भाई ऐसे लिखा जाता है, ग्रहीत कैसे लिखा जाता है? ऐसे लिखा जाता है। लेकिन अगर आपसे कोई कहे कि अनुग्रहीत लिखिए, तो अनु ऐसे अनुगृहीत हो जाएगा, वहां पर क्या हो जाएगा? अनुगृहीत हो जाएगा ऐसे, यहाँ पर री की मात्रा लग जाएगी, ठीक है, इतनी बात। जैसे संगृहीत होता है, संग ऐसे संगृहीत, संग्रहीत नहीं होगा भाई, संगृहीत होता है, ठीक है। जैसे अनुग्रहीत है, संग्रहीत हो गया। अब अगला है जैसे छिद्रान्वेषी, कैसे लिखेंगे? ऐसे छिद्रान्वेषी, ऐसे छिद्रान्वेषी, यहाँ पर मूर्धन्य सा बनेगा। कैसा सा बनेगा? मूर्धन्य सा बनेगा। एक शब्द और आता है द्वारिका, है ना, तो लिखा देखिए बोला कैसे जाता है? ऐसे द्वारिका बोला जाता है, लेकिन शुद्ध क्या होता है? द्वारका होता है। शुद्ध क्या होता है भाई? द्वारका। इसको विरहणी सही से लिखते हैं ऐसे, वी र ही अड़ी, ठीक, आगामी परीक्षा के लिए इस वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा, आधा स्किप मत कर दीजिएगा, छोड़िएगा मत। इनको अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिएगा, बाकी स्क्रीनशॉट लेकर आप उनको अपनी कॉपी पर लिख लीजिएगा। ठीक है, इतनी बात। एक शब्द और आता है जैसे पूजनीय, है ना, तो पूजनीय नहीं होता है, होता क्या है, पूजनीय होता है। ये शब्द पूजनीय नहीं होता। अभी हम पूरा रिपीट कर देंगे कि हम बोलते क्या हैं और लिखते क्या हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। अब जैसे अध्ययन, एक शब्द और है अध्ययन, तो आप अध्ययन ऐसे मत लिखिएगा, है ना, वरना ये गलत हो जाएगा। अध्ययन ऐसे नहीं लिखा जाता, जैसे बोलने पे तो ऐसे ही लिखा जाएगा अध्ययन, लेकिन क्या होता है यहाँ पर अध्ययन कैसे लिखा जाएगा, दो या बनेंगे और ना। अधिधन अयन, अधिधन अयन, इसमें यण स्वर संधि है। इतनी बात क्लियर। एक शब्द है आनुषांगिक, ऐसे लिखेंगे, कैसे, आनुषंगिक होता है, सा में मात्रा नहीं लगेगी, यहाँ पर याद रखेंगे आनुषंगिक। इतनी बात क्लियर। एक शब्द और है जैसे अधीन होता है, ठीक है, अधीन, यहाँ पर आधीन नहीं होगा, क्या होगा, अ होगा, अधीन, ठीक है, अधीन। जैसे अब देखेंगे एक शब्द राय, कुछ नाम हैं जो फेमस हैं, जो परीक्षा में आते हैं, जैसे सांकृत्यायन है, याज्ञवल्क्य है, मैथिली शरण है, दधीची है, और एक शब्द जैसे हम कह दें कालिदास। ये शब्द ऐसे शब्द हैं जो परीक्षा में आते हैं। ठीक है, चार ऑप्शन दे देते हैं, आपको इसमें बताना रहता है कि कौन सा गलत है। हमेशा ये पूछते हैं कि कौन सा गलत है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। इन जैसे वर्तनी की बात करते हैं ना, तो वर्तनी में कई तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। तीन सही देते हैं, एक गलत देते हैं, पूछते हैं इनमें से कौन सा सही है, है ना, तो आपको उसमें गलत वाला लगाना होता है, ऐसे, है ना। या फिर दे देते हैं कि तीन गलत दे देते हैं, एक सही दे देते हैं, पूछते हैं इनमें से कौन सा सही है, ऐसे प्रश्न बनते हैं। तो यहाँ पर अधीन होगा ना कि आधीन होगा। क्या होगा यहाँ पर, क्या होगा, अधीन। अब जैसे एक कई नाम जो है, तीन चार नाम हम एक साथ लिखते हैं, जैसे सांकृत्यायन, ठीक है, ऐसे सांकृत्यायन ऐसे लिखा जाएगा, ठीक, सांकृत्यायन सबसे पहला ये ऑप्शन में मिलेगा। फिर एक नाम आता है मैथिली होता है, क्या होता है, मैथिली शरण, मैथिली शरण होता है, ना कि मैथिली होता है, था में मात्रा छोटी की लगी मिलेगी। इसके बाद कालिदास देखेंगे, ऐसे कालिदास, आप यहाँ पर कालिदास नहीं होता है, क्या होगा? कालिदास होगा। एक नाम और आता है जैसे अंत्याक्षरी, ऐसे अंत्याक्षरी, अंत्याक्षरी ऐसे लिखा जाएगा। अंतापक्षरी नहीं होता है, अंतापक्षरी नहीं होता है, क्या होता है? अंत्याक्षरी होता है। इतनी बात क्लियर। अच्छा, अब जैसे एक नाम और लिखेंगे, ये एक दो तीन, ये तीन नाम तो फेमस हैं जो आते ही आते हैं। इनमें से एक और मिलेगा आपको वाल्मीकि। बोलते क्या हैं हम? वाल्मीकि, लेकिन होता है वाल्मीकि, ऐसे वाल्मीकि, ठीक है। यहाँ पर वा होता है ना कि बा, यहाँ पर या नहीं बनेगा बीच में। एक शब्द होता है दधीची नहीं होता है, दधीची होता है, ऐसे द धी और चा में छोटी ई की मात्रा दधीची। जो आम बोलचाल की भाषा में हम जैसे बोलते हैं ना, वैसे लिखा नहीं जाता है। अब जैसे एक शब्द आता है कि अहिल्या, शब्द है ना, कौन सा शब्द है? अहिल्या, ऐसे तो अहल्या होता है, शुद्ध क्या होता है? अहल्या। अगर आपने अहिल्या लिख दिया तो वो क्या हो जाएगा? आपका गलत हो जाएगा। ये कुछ नाम हैं इंपॉर्टेंट जो पेपर में आते हैं। सांकृत्यायन, सांकृत्यायन नहीं होता है, सांकृत्यायन होता है, बीच में सा नहीं होता है। मैथिली शरण हो गया, कालिदास हो गया, वाल्मीकि हो गया, दधीची हो गया और अहल्या हो गया। क्या हो गया? अहल्या। अब देखिए एक शब्द और है जैसे सन्यासी, ये सन्यासी, तो सन्यासी में भाई अंक बिंदु भी लगेगा और पंचमाक्षर भी होगा, अंक बिंदु भी होगा और पंचमाक्षर भी होगा। इसको तो याद ही रखना है, क्योंकि यहाँ पर आप लगा दिए तो फिर अंक बिंदु लगा देते हैं और यहाँ पर क्या सोचते हैं कि पंचमाक्षर नहीं होगा। सन्यासी वास्तव में अगर बोला जाए तो सिर्फ एक ही लगेगा, तो आधा ना या तो अंक बिंदु लगा दीजिए, लेकिन सन्यासी मात्र एक ऐसा वर्ड है जिसमें अंक बिंदु भी है और पंचमाक्षर भी है। अब देखिए अधिशासी, अधिशासी कैसे लिखा जाता है? तो अधिशासी ऐसे लिखा जाएगा। अगर आप किसी सरकारी संस्था में जाएंगे तो वहां पर अधिशासी में जानते हो यहाँ पर आपको मूर्धन्य सा मिलता है। कैसे? ऐसे ध्यान से देखिएगा समझाने के लिए, ऐसे अधि सा और यहाँ पे सी ऐसे लिखा होता है, तो ये क्या होता है? ये जो सा बना होता है ऐसे नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर मूर्धन्य सा नहीं होगा, यहाँ पर दंती सा होगा। कैसा सा होगा? दंती सा। ये गलत है, इतनी बात कर, ये गलत है पूरी तरीके से। अब आगे बात करेंगे, जैसे सम, एक शब्द आता है साम्राज्य, तो साम्राज्य नहीं होता, हमेशा होता है साम्राज्य, ऐसे।
क्या होगा? साम्राज्य होगा, ठीक। एक शब्द और है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कुमुदिनी, ऐसे लिखा जाता है, कु, ध्यान से देखिएगा, ऐसे कु मु दनी नहीं होता है, दिनी होता है। क्या होता है? ऐसे लिखेंगे दी और नी। इतनी बात क्लियर? तो कुमुदिनी होता है ना कि कुमदनी होता है। एक शब्द और है प्रतिद्वंद्विता, कैसे बोलेंगे? प्रतिद्वंद्विता। तो जैसे शुद्ध अगर आप जैसे आपसे कोई कहे ना कि वर्तनी लिखिए, तो आप उससे कहो कि भैया आप सीधा सीधा सही सही बोल दीजिए और हम सही सही लिख देंगे। तो सही सही बोलना। अब जैसे अगर हम आपसे कहें कि आप लिखिए माल्यार्पण, तो आप माल्यार्पण लिख देंगे, लेकिन अगर हम शुद्ध बोल देंगे मालार्पण, तब आप मालार्पण लिख देंगे। इस तरीके। जैसे एक शब्द है कि केंद्रीकरण, होता क्या है, हम बोलते क्या है, केंद्रीयकरण बोल देते हैं, और जैसे ही हमने केंद्रीकरण बोला तो आपने केंद्रीकरण लिख लिया, और जबकि होता क्या है, केंद्रीकरण होता है, ना कि बीच में या लगा होता है। इतनी बात क्लियर। अब प्रतिद्वंद्विता ऐसे लिखेंगे, देखो प्रति जैसे बोला रहा है वैसे ही लिख दीजिए, प्रति ऐसे द्वंद द्वि और आगे क्या है ता, तो यहाँ पर क्या लगा देंगे, ऐसे लगा देंगे यहाँ पर अंक बिंदु, तो ये हो जाएगा प्रतिद्वंद्विता हो जाएगा। अब एक शब्द है अस्पृश्यता, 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 इतनी बात क्लियर। तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, इसके बाद आगे हम इनको रेज करके और बेहतरीन वर्तनी हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। हम इसका, इसको रेज कर रहे हैं, इतने पहले आप इनका स्क्रीनशॉट फटाफट ले लीजिए, फिर हम आपको आगे और बता रहे हैं, ठीक है। चलिए देखिए ये तो इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा। देखिए यहाँ पर एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम मालार्पण बोलते हैं, ना कि माल्यार्पण। अंतर्ध्यान नहीं होता है, अंतर्धान होता है। कवित्री नहीं होता है, कवयित्री होता है। श्रृंगार में यहाँ पर दो नहीं होंगे, एक होगा, लेकिन श्रृंखला में क्या होगा, यहाँ पर आपको यहाँ पर पूरा श्रा मिलेगा। उज्जवल में दो जा आधे होते हैं और हिरण्य कश्यप होता है, ना कि हिरण्यकश्यप होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखेंगे विरहिणी, क्या है, क्या लिखा हुआ है, विरहिणी। विरहिणी नहीं होता, विरहिणी होता है। प्रज्वल में एक जा बनेगा, आशीर्वाद में वा मेरा लगेगा, और ग्रहित लिखना होगा तो देखिए यहाँ पर पदेन रा लगेगा, लेकिन अनुग्रहित बोला जाएगा, ऐसे अनुगृहीत बोला जाएगा, ऐसे संगृहीत होता है। छिद्रान्वेषी, यहाँ पर कौन सा सा बनेगा, मूर्धन्य सा। अंत्याक्षरी, अंताक्षरी नहीं होता। बाकी आगे के ये आप देख रहे होंगे, ठीक है। तो इनको हम हटा रहे हैं, इनके जगह पे दूसरा। अब जैसे एक शब्द आता है आपका, बहुत जरूर, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। जैसे हम आपसे कहें लिखो सूपनखा शब्द है ना, सूप नखा, तो हम क्या करते हैं, सूपनखा ही लिख देते हैं, जबकि शुद्ध क्या होता है, ऐसे शूर्पणखा होता है, ऐसे शूर्पणखा ऐसे लिख दिया, शूर्पणखा होता है ना कि सूपनखा होता है, ठीक। जैसे सरोजनी ऐसे लिखेंगे, सरोजिनी होता है, सरोजिनी होता है ना कि सरोजनी होता है, सरोजिनी होगा। अब तत्व की बात आएगी तो तत्व में दो ता आधे हमेशा बनते हैं, तत्व में दो ता हमेशा आगे बनते हैं। आपने देखा होगा बीच में क्या होता है, एक लाइन खिंची होती है बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, तत्व। अब देखिए आगे अगर हम बढ़ेंगे तो अंतर्द्वंद कैसे लिखा जाएगा, ऐसे अंतर्द्वंद्व, ये ऐसे अंतर्द्वंद होगा, ठीक है, ऐसे लिखा जाएगा। यहाँ पर एक चीज है यहाँ पर, लेकिन आपको क्या अंतर्द्वंद में यहाँ पर रेफरा लगेगा, अंतर, यहाँ पर क्या हो जाएगा, द्वंद्व हो जाएगा। इतनी बात क्लियर। अब देखो दो शब्द और हैं, जैसे एक है आपका आता है कि पक्षीगण, ऐसे लिखा जाएगा, पक्षीगण नहीं होता, हम यहाँ पर क्या होगा, पक्षीगण होगा। और एक आता है शब्द योगीवर, ऐसे लिखेंगे योगीवर, ठीक, लिख दिया इस, इस तरीके से। अन्योन्याश्रित, अन्योन्याश्रित, जो दूसरों पर क्या हो, आश्रित हो, उसे हम अन्योन्याश्रित कहते हैं। एक शब्द यहाँ पर और आ जाएगा युधिष्ठिर, युद्ध में स्थिर रहने वाला, युधिष्ठिर, ये ऐसे यहाँ पर, तो हमेशा टा वर्ग के पहले मूर्धन्य सा का इस्तेमाल किया जाता है, युधिष्ठिर ऐसे लिखा जाएगा। एक शब्द देखेंगे जैसे याज्ञवल्क्य, याज्ञवल्क्य कैसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा। कैसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा। एक शब्द है, हमने आपको बताया था कि केंद्रीकरण होता है, क्या होता है, केंद्रीकरण होता है, ना कि केंद्रीयकरण होता है। ऐसे याद रखेंगे, केंद्रीकरण होगा, क्या होगा, केंद्रीकरण। अब आगे बढ़ेंगे, एक शब्द जैसे हम विद्यार्थीगण, ठीक है, क्या होगा, ऐसे विद्यार्थीगण, ऐसे अगर हम बोले कि विद्यार्थी लिखिए तो था में बड़ी की मात्रा लग जाती है, लेकिन अगर हम कहें विद्यार्थीगण लिखिए तो था में मात्रा नहीं लगेगी। जैसे अनधिकार होता है, क्या होता है, अनधिकार, अनाधिकार नहीं होगा, अनधिकार होगा। अनाधिकार लिख देंगे तो गलत हो जाएगा आपका। जैसे औद्योगिक होता है, औद्योगिक नहीं होता है, औद्योगिक होता है, या औद्योगिकरण ऐसे भी लिख सकते हैं। दधीचि हमने लिख दिया होगा कहीं पर, दधीचि लिख दिया है, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे आपसे कोई कहे कि द्वैवार्षिक लिखो तो द्वैवार्षिक ऐसे लिखा जाएगा। अगर आपने क्या किया, अगर आपने यहाँ पर द्वय बना दिया, या बना दिया तो गलत हो जाएगा आपका, ठीक। अब देखिए बुद्धिमान, बुद्धिमान कैसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखेंगे बुद्धिमान ना, बुद्धि ऐसे बुद्धिमान। आपको लग रहा होगा कि ये बुद्धिमान सही लिखा है, लेकिन ये गलत लिखा है। जब तक इसमें आप हलंत नहीं लगाएंगे तब तक सही नहीं माना जाएगा। जैसे एक शब्द और इसी में आता है साक्षात, ऐसे साक्षात में भी हलंत लगेगा। एक शब्द आता, आता है जैसे भाग्यवान, ठीक है, भाग्यवान, इसमें भी क्या होगा, इसमें भी हलंत लगता है। इसको यहाँ से हम हटा रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, पेपर के पहले इसको जरूर जरूर देखिएगा हंड्रेड परसेंट। जैसे भाग्यवान है, जैसे एक शब्द और है इंपॉर्टेंट, जैसे पांचवा, पांचवा, तो वां में क्या होता है, दोनों में क्या लगेगा, चंद्रबिंदु। जैसे आपसे कहा जाए कि ईर्ष्या लिखिए, तो ईर्ष्या में दोनों में क्या होगा भाई, दोनों में रेफरा लगेगा, ईर्ष्या, ठीक है। जैसे महात्म्य, ऐसे महात्म्य ऐसे लिखा जाएगा। जैसे ज्योत्सना एक शब्द है, ज्योत्सना, आधा ता आधा सा दोनों में बनेगा, आधा ता आधा सा दोनों में बनेगा। शत्रुघ्न कैसे लिखा जाएगा, शत्रुघ्न, पहले छत्र छाया देख लो, ऐसे छत्र छाया, आधा चा और या, यहाँ पर क्या बनेगा, आधा छा के पहले चा, ठीक है, ऐसे। यदि विसर्ग के बाद चाछा आता है तो विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है, विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाएगा, वैसे तो सा हो जाता है, ठीक, लेकिन यहाँ पर छत्र छाया आधा चा लिखा जाएगा। शत्रुघ्न लिखेंगे, शत्रुघ्न कैसे लिखेंगे, ऐसे शत्रुघ्न, ऐसे शत्रुघ्न ऐसे लिखेंगे, ठीक, इतनी बात क्लियर। ये भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इनको कॉपी पर नोट कर लेंगे। एक शब्द आता है किष्किंधा, ऐसे किस, और अगर हम किष्किंधा की बात करें ना तो किष्किंधा कैसे लिखा जाएगा, यहाँ पर ऐसे लिखेंगे किस किंधा ऐसे लिखेंगे, किष्किंधा। नोट कर लिया होगा फटाफट इनको, ये वाले तो नोट कर लिए होंगे आप ना। जैसे एक और लिखेंगे स्वामी भक्ति, स्वामी भक्ति ऐसे, स्वामी भक्ति कैसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, स्वामी भक्ति लिख दिया। जैसे एक शब्द है अमावस्या, तो अमावस्या ऐसे लिखा जाएगा, अमावस्या ऐसे। एक जैसे आता है आँख, तो आँख में क्या लिख, चंद्र बिंदु लगता है, अंक बिंदु नहीं लगता है। आँख में चंद्र बिंदु लगता है, अंक बिंदु नहीं लगता है। तो दोस्तों ये रहे कुछ महत्वपूर्ण वर्तनी, आप इनका स्क्रीनशॉट जल्दी से फटाफट ले लें, ठीक है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लें और मिलते हैं अगले वीडियो में। और SSC, GD, SI और पेट के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण।